देखिए इस Differential Equation का नाम है Linear Differential Equation। लीनियर तो लग रहा है बड़ा सीधा साधा होगा, सीधा साधा लाइन सीधा होता है ना, लाइन क्या होती है, लेकिन ये जितना सीधा नाम लिखा उतना ही टेढ़ा है। ये पहचान में नहीं आता है कि ये साहब लीनियर वाले हैं, तो थोड़ा खतरनाक इनका शेप है, ज़रा समझिएगा। जब कोई Differential Equation आएगा सबसे पहले आप पहचानेंगे कि क्या वेरिएबल आर सेपरेबल लगेगा, यस, यदि हाँ तो ठीक, अच्छी बात है, नहीं लगा तो क्या ये होमोजीनियस है, यदि हाँ तो ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं लगा तो आप पहचानेंगे ये लीनियर तो नहीं है। लीनियर होता क्या है, अगर Differential Equation इस फॉर्म में हो d y by d x plus p y is equal to q, इस प्रकार का कोई Differential Equation हो, ये ध्यान रखिएगा इसमें y को x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया जा रहा है, यानी y आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और x आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। तो इसमें क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेट नहीं कर सकते आप फिलहाल, तो हम एक ऐसा फैक्टर ढूंढ के लाते हैं जिसको इसमें मल्टीप्लाई कर देने पर ये इंटीग्रेट हो जाए। अब चूंकि मल्टीप्लाई करने पर वो इंटीग्रेट होने की चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए उसका नाम क्या रखा गया है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। यहाँ जो P और Q है ना, ये फंक्शन ऑफ x होते हैं, मतलब कांस्टेंट नहीं है। अब कांस्टेंट बताइए 2 हो जाएगा तभी फंक्शन ऑफ x माना जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम निकालते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर। नाम से लग रहा है कि ऐसा फैक्टर जिससे इसको मल्टीप्लाई करने पर ये इक्वेशन इंटीग्रेबल हो जाए। इंटीग्रेट ही करना तो नहीं हो पा रहा है ना, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर को हम लिखेंगे I F. फार्मूला होता है e to power integral p d x. किसके रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रेस्पेक्ट में, तो कुछ रिजल्ट आएगा। अब क्या करेंगे, हम इक्वेशन 1 को इस इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे और इंटीग्रेट कर देंगे। मल्टीप्लाई करके दिखाएंगे नहीं हम, हम लिखेंगे multiplying equation 1 by integrating factor and integrating, integrating. तो इसके बाद हमको डायरेक्ट जो रिजल्ट लिखना है इस साइड में, इसमें आंसर आएगा y into इंटीग्रेटिंग फैक्टर। आ गया इधर का रिजल्ट डायरेक्ट। अभी कैसे आएगा मैं इसको एक क्वेश्चन में प्रूफ करके दिखा दूंगा। यानी इधर डायरेक्ट क्या आ जाएगा, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, और इधर क्या आएगा, q इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर का इधर हम इंटीग्रेट कर देंगे। यानी इधर मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट करके डायरेक्ट रिजल्ट ही आता है। मतलब इसमें मल्टीप्लाई किया, फिर क्या किया, इंटीग्रेट किया, ये रिजल्ट आ गया डायरेक्ट। और इधर करके और प्लस जो भी कांस्टेंट आएगा इसको जोड़ देंगे। तो ये तरीका होता है Linear Differential Equation सॉल्व करने का। समझ में आई बात नहीं आई? ये ध्यान रखिए, इसको थोड़ा पहचानने में दिक्कत होती है, ठीक है। नोट करिए, फिर हम बात करें।
अच्छा, इस ई टू पावर से इतना घबराइएगा नहीं, कुछ स्टैंडर्ड बुक्स में ई टू पावर में दिक्कत लिखने में तो वो लिखते हैं E X P in bracket integral P D X. E X P मतलब एक्सपोनेंशियल, यानी ई टू पावर लिखा हुआ है ये, ठीक है। तो कहीं कहीं पर अगर ई एक्स पी लिखा हो तो ई टू पावर लिखा होता है, ठीक है। अब इसका फॉर्मेट चेंज हो गया मान लिया, सुनिए ध्यान से, सावधान। अगर मान लिया, नोट कर लिया ना, ये Differential Equation ऐसा आ जाए या ऐसा चेंज हो जाए, d x by d y plus p x is equal to q, ऐसा हो गया आप देखिए। और जहां पी और क्यू जो है ना वो फंक्शन किसके हैं, वाई के हैं, यानी अब आप इसको वाई के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, तो वाई आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो गया और एक्स आपका डिपेंडेंट हो जाएगा। तो जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकलता है वो integral p to power integral p d y निकलता है, ठीक है। तो इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आंसर आएगा x into integrating factor is equal to q into integrating factor d y plus c. तो ये चेंज हो जाता है। तो कभी-कभी ये फॉर्मेट लाने में थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है कि अगर होमोजीनियस नहीं है, ये वेरिएबल सेपरेबल नहीं है, ये लीनियर में इस फॉर्मेट में आ रहा है या इस फॉर्मेट में आ रहा है, ये पहचानना पड़ता है, ठीक है। और यहीं से आपका ग्रेजुएशन का Differential Equation उठता है, मतलब Differential Equation ग्रेजुएशन का जो बेस है, जहां से वो खड़ा होता है, बच्चा होता है, तो ये इतना बड़ा बच्चा होता है, मतलब वेरिएबल सेपरेबल तो है ही है, लेकिन यहाँ से ग्रेजुएशन स्टार्ट होगा। जब आपको उसमें पढ़ाया जाएगा तो आपको पूरा पर-, सब पढ़ाया जाएगा, यहाँ से आपकी वहाँ से Differential Equation उठाया जाएगा, Linear Differential Equation। फिर इसके फॉर्मेट होंगे, वो बात की बात है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए इसको। क्या we get है ये, ये भाई देखिए आपका आंसर क्या है, y into integrating factor है ना, y कौन है, डिपेंडेंट वेरिएबल, और यहाँ डिपेंडेंट कौन है, x, तो यहाँ x into integrating factor होता है। यहाँ पर x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं, वहां पर y के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है। हाँ तो dy लिखा था, ये dy, ये वो आदत पी डी एक्स की इतनी पड़ी हुई है क्योंकि ज़्यादातर वो फॉर्मेट वही आता है, तो मजबूरी है। तो NCERT के 9.6 के एग्जाम्पल ले लेते हैं। पहला क्वेश्चन, अब चूंकि ये Linear Differential Equation की एक्सरसाइज है तो आपको पहचानने की जरूरत तो है नहीं, एग्जाम में पहचानना पड़ेगा। लिखा d y by d x, d y by d x plus two y is equal to sine x, equation number 1। सबसे पहले आप देखिए इसमें आप वेरिएबल सेपरेबल नहीं लगेगा क्योंकि x का टर्म डी एक्स के साथ नहीं जाएगा, ये जाएगा तो इसके साथ भी जाएगा, तो वो तो खत्म हो गया। ये होमोजीनियस नहीं है, डिग्री सबकी सेम नहीं है, वो भी काम खत्म हो गया। अब तीस, तीसरा ही मेथड बचा है आपके पास, वो है Linear Differential Equation. तो इसको आप किससे कंपेयर करेंगे, कंपेयरिंग इक्वेशन वन बाई इसे करेंगे d y by d x plus p y is equal to q, इसे कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पी क्या होगा टू और क्यू क्या होगा साइन एक्स, ठीक है। अब क्या निकालेंगे आप यहाँ पर, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, e to power integral p d x. अब आप कहेंगे कैसे माने कि एक्स का फंक्शन है, वो y के साथ जो भी होगा ना वो x का ही फंक्शन होगा, वो कांस्टेंट भी होगा तो x का फंक्शन होगा, क्योंकि जब इंटीग्रेट इसको करेंगे ना तो फंक्शन हो ना हो उसके साथ डी एक्स अपने आप इसको अपना फंक्शन बता देगा। इसका इंटीग्रल क्या हो जाएगा, e to power two x आया। अब क्या तरीका होता है, हमने कहा इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इंटीग्रेट करेंगे। अब इसको हम सिखाएँगे एक्चुअली में आंसर आया कैसे, मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाई किससे, e to power two x and integrating, integrating. हमने क्या कहा, रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट आएगा y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, यही कहा ना, रिजल्ट आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, जब हमने इससे इसको मल्टीप्लाई किया होगा और जब इसको इंटीग्रेट किया होगा तो ये रिजल्ट आया होगा। तो कहने का मतलब ये हुआ, मैं इस, मैं इसको पहले मल्टीप्लाई करता हूँ, अगर मैं इससे इसको मल्टीप्लाई करूँ तो आएगा क्या है, e to power two x into d y by d x plus two y e to power two x आएगा ना। आप यही तो कह रहे हो भाई, आप यही तो कह रहे हैं कि e to power two x से इसको मल्टीप्लाई करो, इस साइड की हम बात कर रहे हैं, और फिर आप कह रहे हो कि इसको इंटीग्रेट करोगे तो ये आंसर आएगा। यानी अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर दूं तो क्या आना चाहिए, वही आना चाहिए ना। कर दो differentiate, first function y e to power two x का two e to power two x plus second function e to power two x y का डी एक्स लिखा हुआ है। तो वो रिजल्ट ना लिख करके हम डायरेक्ट ये लिखते हैं, ठीक है। ये समझा दिया गया कि ऐसा क्यों हुआ है। अच्छा, इधर क्या होगा, इधर आएगा आपका sine x into e to power two x d x और प्लस सी, क्वेश्चन नंबर इसको फिलहाल थ्री डालो क्योंकि ये भाई साहब का सेहत देख रहे हैं आप, इसमें प्रोडक्ट लगाना पड़ेगा, ठीक है। पहुंचे यहाँ तक। अब आपको इधर का Integration करना है तो इसको हम फिलहाल I one मान ले रहे हैं या आई मान ले रहे हैं। I is equal to क्या यहाँ पर है, integral e to power two x into sine x d x. इसमें प्रोडक्ट रूल लगेगा, रूल आपको मालूम है आईलेट का, उधर ना देखिए अपना दिमाग लगाइए। आईलेट में फर्स्ट, आईलेट के हिसाब से फर्स्ट किसको मानेंगे, सेकंड किसको मानेंगे, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल है एक्सपोनेंशियल है, तो फर्स्ट किसको मानेंगे, जो पहले आया है। तो हमने साइन एक्स को फर्स्ट माना, ई टू पावर एक्स का differentiation two e to power two x minus पहले का डिफ्रेंशिएशन कॉज एक्स और प्लस में आएगा ना, और ई पावर टू एक्स का इंट, एक मिनट, इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं ना, तो वन बाई टू आएगा ना, और ई पावर टू एक्स का integration one upon two e power two x d x, जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ फिर लगाना पड़ेगा प्रोडक्ट रूल, लेकिन माइनस हाफ को थोड़ा सा ध्यान रखिए कि यह माइनस हाफ डिस्टर्ब न करे, तो इसको फिलहाल one upon two e to power two x into sine x minus one upon two, बड़ा सा ब्रैकेट, क्या होगा कॉज एक्स इंटू इसका integral half e to power two x minus cos x का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स, तो ये साइन क्या हो जाएगा प्लस साइन एक्स, और इसका integration one by two e to power two x d x whole integration, bracket close. अब अंदर ब्रैकेट खोल दीजिए तो आएगा one by two e to power two x into sine x minus ये आएगा one by four into e to power two x into cos x minus ये वन बाई फोर, ये दोबारा यही आ गया ना e to power two x sine x, इसको हम क्या मानेंगे आई, और इधर क्या लिखा है आई, इस आई को इधर ट्रांसफर करके लाओ तो क्या हो जाएगा I plus one by four I is equal to, ऐसा कर लेते हैं तो यहाँ से e to power two x common ले लेते हैं और फोर एलसीएम ले लेते हैं, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा two sine x minus cos x, यहाँ फोर एल डायरेक्ट कर दें इसको, ये क्या आएगा, इसको कट कर रहे हैं, ये आएगा five I by four, four four cut गया, फाइव इधर आएगा ना, तो आई की वैल्यू क्या हो गई e to power two x upon five bracket two sine x minus cos x, ये आई की वैल्यू निकली, ठीक है। अब आप कहेंगे इतना ही बड़ा क्वेश्चन आएगा, इससे बड़ा भी आ सकता है, क्योंकि ये मान के चल रहे हैं <clears throat> कि केवल आपको Linear Differential Equation पहचानना आपकी ड्यूटी है, रेस्ट आपको मेथड मालूम है। इंटीग्रल आप पढ़ चुके हैं बत्तीस बत्तीस एक्सरसाइज। इस वैल्यू को उठाओ और इक्वेशन नंबर थ्री में रख दो, यहाँ जगह है ना, putting this value in equation number three, पहले नोट करिए फिर इसमें जगह चाहिए हमको। अब इसकी वैल्यू यहाँ उठा कर रख दो तो आंसर क्या आएगा, y into e to power two x is equal to e to power two x upon five in bracket two sine x minus cos x plus c. अब देखो दो चीज़ें हैं, यहीं पर आंसर को छोड़ सकते हैं, ई टू पावर टू एक्स को उधर शिफ्ट कर सकते हैं, फाइव को इधर ला सकते हैं, तो ये आपका answer five y is equal to ये कट जाएगा तो आएगा two sine x minus cos x plus five e to power two x c, ऐसा भी आंसर आ सकता है। अब जिस फॉर्मेट में आपका आंसर आ रहा हो five y is equal to, हाँ यही आंसर आ रहा है, हम्म, ठीक है, यही आंसर आ रहा है, नोट करिए।
मतलब तुम लोग बताया नहीं, चलिए लिख दो। आंसर क्या था, y बराबर फाइव वाई बराबर, बोलिए आंसर, अरे आंसर बोलिए ना, Two sine x minus cos x plus c one e to power.
Sine x minus cos x.
चलिए ये आंसर मान लीजिए, कोई बात नहीं, तुम लोग जानबूझ के नहीं बताते हो, जैसे वीडियो में गलत जाने तो बाद में कोई कमेंट करे, हम समझ रहे हैं तुम लोगों की आदत। D y by d x plus three y is equal to e to power minus का टू एक्स। अब हम लैंग्वेज नहीं लिखेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसको फॉर्मेट पहचानिए, ये Linear Differential Equation है, किससे कंपेयर करेंगे, comparing by d y by d x plus p y is equal to q, इसे कंपेयर करेंगे तो पी की वैल्यू क्या आएगी थ्री और क्यू की वैल्यू क्या आएगी e to power minus two x. फिर क्या करते हैं, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं, e to power integral p d x यानी e to power three x हो गया। अब क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर वन को इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे और इंटीग्रेट कर देंगे। Multiplying equation one by e to power three x and integrating. तो इधर रिजल्ट डायरेक्ट क्या लिखते हैं, y into e to power three x. हमने बता दिया था कहाँ से आया ये, आपको ये शो नहीं करना एग्जाम में, केवल आपकी जानकारी के लिए था कि आया कहाँ से। Is equal to e to power minus two x में मल्टीप्लाई किया e to power three x को, होल इंटीग्रेट कर दिया और प्लस सी कर दिया। तो y into e to power three x is equal to, ये क्या लिखा है, ये लिखा है e to power x d x plus c, बस निकाल दो y into e to power three x is equal to e to power x plus c. ये आंसर यही आ सकता है, चाहो तो y का मान निकाल दो, इसको डिवाइड में ले जाओगे तो ई टू पावर माइनस का टू एक्स आएगा plus c e to power minus का थ्री एक्स आएगा। नोट करिए इसको। D y by d x plus y upon x is equal x square, variable separable नहीं है। अब आप कह सकते हैं अजीब आदमी यार, अब जब 9.6 बता रहे हो, ये चैप्टर आपका लीनियर वेरिएबल सेपरेबल नहीं है, हो नहीं काहे को टाइम वेस्ट कर रहे हो। अरे भाई एग्जामिनेशन में एक्सरसाइज 9.6 लेके नहीं आएगी। जैसे छोटे क्लास जब हम लोग थे तब टोटल लिखा हो, टोटल मतलब ऐड करना, रिमेनिंग लेफ्ट कुछ एक वर्ड होते थे ना, नहीं हम लोग तो थे तो इंग्लिश में पढ़ते ही नहीं थे ना। अच्छा यहाँ पर P क्या है, डायरेक्ट लिख रहा हूँ, P क्या है वन बाई एक्स, Q क्या है एक्स स्क्वायर। अब क्या करेंगे आप, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे, e to power integral p d x, p d x यानी e to power integral तो e to power log x हो जाएगा। क्या इसकी वैल्यू पहचानते हैं आप? यहाँ पर बेस क्या होगा, ये यहाँ बेस क्या होगा, ई होगा ना, और इसकी वैल्यू एक्स होती है। लॉग की प्रॉपर्टी आपने पढ़ी है, अगर a to a to power log x लिखा हो और पावर में भी ए हो, बेस, बेस में भी, तो इसकी वैल्यू क्या होती है, एक्स। प्रूव कर सकते हो आप इसको। आप एक्सपोनेंशियल से लॉगरिथमिक फॉर्म में चेंज कर दो, अपने आप इसकी वैल्यू एक्स आ जाएगी। अब क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर से। तो y into integrating factor is equal to x square into integrating factor का होल Integration. लैंग्वेज लिख लीजिएगा अपने आप। तो आएगा y into x is equal to x cube आएगा ना, x power four upon four plus c. चाहे तो आंसर एक छोड़ दीजिए, एलसीएम लेना चाहो ले लो, otherwise it is your answer. Note करिए, उतार तो लिया होगा। जब इसको d y by d x plus sec x y बराबर टेन एक्स को कंपेयर किया तो पी की वैल्यू क्या हो गई, पहले पहचाना, वेरिएबल सेपरेबल नहीं है, होमोजीनियस नहीं, भाई एग्जाम में तो पहचानना पड़ेगा ना भाई। चलो ये एक्सरसाइज 9.6 एग्जाम की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है, और जो है वो पहचान में नहीं आ रहा है, तो मान लेते हैं Solution दिमाग में नहीं है। तो p की वैल्यू सेक एक्स हो गई, q की वैल्यू टेन एक्स हो गई। Integrating factor e to power integral p d x, integral sec x d x, sec x का इंटीग्रल क्या होता है भाई, यहीं पे गाड़ी फंस गई, लॉग सेक, हाँ हाँ बोलिए, हाँ हाँ हाँ, log tan pi by four plus x by two भी होता है, लेकिन नहीं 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 वो सही है, क्या बोला इडियट कहेंगे, पूरा एंगल एक होता है, सिंगल, सिंगल एंगल वो होता है pi by four plus x by two, वो दो एंगल नहीं है, एक, एक ही एंगल के अंदर लिखा होता है। तो सिर्फ नहीं बोला ना उन्होंने। तो आप अगर वो इंटीग्रेट करोगे ना तो गलत वो भी नहीं है, लेकिन वो जब यहाँ मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये इंटीग्रेट नहीं है, एक मिनट, ये इंटीग्रेट नहीं होने देगा उसको, फिर आपको टेन ए प्लस बी के फॉर्मूले से उसको ओपन करना पड़ेगा। तो आप log sec x plus tan x, आप जानते हैं ये ई, इसका बेस क्या है, ई, तो हट जाएगा, sec x plus tan x होगा। फिर वही नियम, इसको मल्टीप्लाई करो और इंटीग्रेट कर दो, आंसर क्या आता है, वाई इंटू, ये लिख लीजिएगा एक बार, integrating factor is equal to tan x into integrating factor plus c, बस इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो। अब इधर का इंटीग्रल तो करना नहीं है, y into sec x plus tan x, इधर का इंटीग्रेट करना है, तो इधर जब ब्रैकेट खोलोगे तो क्या आएगा, tan x into sec x आएगा, tan x into sec x आएगा प्लस टेन स्क्वायर एक्स आएगा। अब कैसे इसको इंटीग्रेट करेंगे, Integration नहीं क्लियर है तो इस क्वेश्चन को ट्राई ही मत करना, लिख देना because integral is not clear so I don't want to waste my time, है शट अप इडियट, कुछ कुछ बोले दे, है, तुम्हारी हिम्मत हो तो पास करके दिखाओ। हमारे यहाँ गला गुरुजी तुमका चुनौती आई, तुम मेरा पास कर दो भला। अब गुरुजी क्या करें, गुरुजी या तो पास कर दे या तो छोड़ दें।
सेक एक्स टेन एक्स का इंटीग्रल तो आता है, टेन स्क्वायर का इंटीग्रल नहीं होता है तो टेन स्क्वायर का रिश्तेदार ढूंढेंगे, तो अभी इंटीग्रेट इसको करेंगे नहीं। Tan x into sec x, tan square क्या लिखेंगे, sec square x minus one d x plus c, बस हो गया answer. Y into sec x plus tan x is equal to, इसका क्या होगा सेक एक्स, इसका क्या होगा tan x minus x plus c. अब इसको चाहो तो इधर लेके आओ तो क्या करोगे, यहाँ लटका रहेगा एक्स के नीचे तो क्या करेगा, वहीं कहीं ज़्यादा आराम से हो। हाँ हम दादा उधर जाइबे, वो हमारे चाचा हैं, अगर चाचा हैं तो ताऊ हैं उधर, वो तुमको हालत ख़राब कर देंगे, तुम वहीं बैठे रहो, तो इनको वहीं रखो। अब देखिए फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है cos square x d y by d x plus y is equal to tan x. पहली बात तो वेरिएबल सेपरेबल है नहीं, होमोजीनियस है नहीं, ये गड़बड़ कर रहा है कॉज स्क्वायर एक्स, तो आप कॉज स्क्वायर एक्स से इसको डिवाइड कर दो तो ये क्या जाएगा, ये हो जाएगा d y by d x plus one upon cos square x y is equal to tan x upon cos square x. ठीक है, अब ये सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, तो जब इसको आप Linear Differential Equation से कंपेयर करेंगे तो यहाँ से p की वैल्यू क्या होगी, सेक स्क्वायर एक्स, और q की वैल्यू क्या होगी, tan x into sec square x. ठीक है, अब आप क्या करेंगे, जैसा कि नियम है इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल दो, क्या होगा, e to power integral p d x, the e to power integral p बोले तो sec square x d x, और जानते हैं e to power tan x हो जाएगा। अब प्रॉब्लम ये तो हटेगा नहीं, फिर आप इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आप लिखेंगे multiplying, multiplying equation one by <clears throat> integrating factor and integrating, integrating क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये तो डायरेक्ट आंसर था y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ये बताया गया है, और इधर जब मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, tan x into sec square x into e to power tan x का होल Integration. अब इसको इंटीग्रेट करना है आपको, प्लस सी लगा रहने दो, इसको इंटीग्रेट करना है तो आपको साफ-साफ दिख रहा है अगर टेन एक्स को टी मान लें तो इसका डिफ्रेंशिएशन प्रेजेंट है और पूरा का पूरा फंक्शन टी में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आएगा y into e to power tan x is equal to, direct कर रहा हूँ टेन एक्स को टी माना हमने, तो ये आ जाएगा आपका, यहाँ मान लीजिए let tan x is equal to t, तो sec square x d x is equal to d t, तो सेक स्क्वायर एक्स और डी एक्स मिल करके डी टी हो जाएगा, तो ये क्या आएगा t e to power t d t plus c. यहाँ लगा दो प्रोडक्ट रूल, अलग से I one मत मानिए, यहीं पर लगा दो, तो छोटा सा प्रोडक्ट रूल लगेगा, <clears throat> खत्म हो जाएगा, इसलिए डायरेक्ट कर दीजिएगा।
आईलेट के हिसाब से टी को डिफ्रेंशिएट करेंगे और ई टू पावर टी को इंटीग्रेट करेंगे, तो क्या आएगा, y into e to power tan x is equal to first function t, e to power t का integral e to power t minus first का डिफ्रेंशिएशन टी का वन हो जाएगा, ई टू पावर टी का होल Integration प्लस सी, तो आएगा t e to power t minus e to power t का e to power t plus c y into e to power tan x, तो टी का मान रख दो, तो y into e to power tan x is equal to t, t बोले तो tan x into e to power tan x minus e to power tan x plus c, यही आंसर छोड़ दो, तो दिस इज योर आंसर। ठीक है, तो ये पांच क्वेश्चंस हैं, rest the next class. Okay.